I fried you almost welcome 1 second at my channel I Kathleen seminars and today we will learn what is the uses of voice यहाँ दोस्तों आप लोग बिल्कुल से सुन रहे हैं आजके एसbung हम लोग यह जाने वाले हैं कि English grammar में wise का क्या use है तो friend बिना time को waste करते हुए सुरौ करते हैं और जानते हैं कि English grammer में और वाइस का क्या यूज़ है और फ़ेंड वीडियो के स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ पर आपको एmotion ही बता दना चाहता हूं पर जब भी मेरे वीडियो को देखें तो दीए स्टार्ट से लेकlares न तक देखें तो ही आपके स्वज़ ब करना फर आप से मिस हो जाएगा इसे फ्रेंड मैं यहाँ पर आपको यह शुरू में बतला दिया हूं कि आप मेरी वीडियो को स्टार्ट से लेकर इन तक देखें तो फ्रेंड चलिए सुरू करते हैं और जानते हैं कि इंग्लिश गिरामर में वाइस का क्या यूज है फ्रेंड हमारा आज का टॉपिक है वाइस फ्रेंड वाइस जो होता है वो फॉर्म आप भर्व होता है और फ्रेंड वाइस का दो कैंड होता है दो परकार होता है एक होता है एक्टिव वाइस और दूसरा होता है पैसिव वाइस जब सब्जेक्ट सोई कारी करता है तो फ्रें जानते हैं हम लोग पैसिव वैस क्या होता pienश करते हैं और जानते हैं क्जब सब्जेक्ट के कोई कार्य किया जाता है तो उसे पैसीव औसों बोलते हैं पंद्र वीजीДियो को धियानसे देखते रहें तो जाते हैं Fifa वाइस का जो object था a letter यहां पे वो subject हो गया है a letter is written by Mohan और friend यहां पे जो rights है इसका third form of the verb use होगा जो की written होता है और friend passive voice का use कब करते हैं यह जानते हैं काम करने वाले की बजाए जिसके लिए काम हो रहा है उसे मुख बनाना हो तो ही फ्रेंड passive voice का हम लोग use करते हैं चलिए फ्रेंड मैं रिपीट कर दे रहा हूँ काम करने वाले की बजाए जिसके लिए काम हो रहा है उसे मुख बनाना हो तो फ्रेंड तभी फ्रेंड हम लोग पैसी वाइस का यूज करते है जैसे फ्रेंड माई कार इस बिंग रिपेर्ड फ्रेंड यहाँ पर फ्रेंड हम लोग यहाँ पर कार के बारे हम बात कर रहे है चुकि फ्रेंड मतलब मेरा कार जो है वाई रिपेर हो रहा है तो फ्रेंड यहाँ पर कार के बारे हम बात हो रहा है तो फ्रेंड यहाँ पर चुकि सो नहीं हो रहा है इस विडियो को फैर्ड आप स्किप ना करते हुए वीडियो को आप स्टार्ट से लेके इन तक देखे तोही आपके समझ में आएगा और फैर्ड आज की छोटे से वीडियो में मैं आपको सब्चित डिस्क्राइब करने वाला हूं फैर्ड एक्टिव वाइस का जो अब्जेक बनता है यहां पर आप वीडियो को ध्यान से देखे और ध्यान से सुने और फ्रेंड यहां पर हमारा जो दूसरा रूल है वो यह है कि मतलब टेंस के अनुसार जो हेल्पिंग भर्व में हम लोग बदलाब करते हैं और फ्रेंड तीसरा इसका रूल यह है भर्व की ठर्ट यहां पर है अब्जेक्ट से पहले हम लोग आई का यूज करते हैं ठीक है फ्रेंड आपके समझा अच्छे से आगया होगा अब लोग चाहें अगर फ्रेंड तो यहां पर आप लोग स्क्रीन सॉट लेके अपने नोट बूक में नोट कर सकते हैं या फ्रेंड आप लोग और अबजख्ट है अर अबजेक्ट मैं करेंगे और फ्रेंध व को असमें करेंगे ही को ही में करेंगे शिहर हो जाएगा और देदेँ हो जाएगा यहाँ पर चाह तो मैं पुर rusty में एक आइका मी होगा, वी का अस होगा, ही का हीम होगा और अप लोग सकन सोट ले लें और यहाँ पे ज़री इसका एक और रूल है एक्टिब से पैसी वाज में कनवर्ट करने का देखें तो पहले यहाँ पे नमबर form of the verb है वो helped हो जाएगा और friend simple past में friend जैसे कि यहाँ पे second form of the verb यूज़ होगा इसमें friend active voice में b2 का यूज़ होता है तो friend इसमें हम लोग was और were का यूज़ करेंगे और friend यहाँ पे helped का जो third form होता है friend वो भी helped ही होता है और friend हम लोगो was और बोलना है where नहीं बोलना friend वर होता है ठीक है और friend next है हमारा simple future इसमें friend will help है तो इसमें हो जाएगा passive में will be और friend आपको यहाँ पे help का हो जाएगा helped और friend present continuous में is MR और friend यहाँ पे helping है तो इसमें हो जाएगा passive में friend यहाँ पे हो जाएगा इज एम आर और friend यहाँ पे अपनी के उढ़ा यहाँ पे बिंग का यूज करना है और friend helping का यहाँ पे third form of the verb हो जाएगा आपको helped हो जाएगा और friend past continuous में was, were और friend helping जो है यहाँ पे इसको जो passive में convert करेंगे तो was, were और फ्रेंड यहां पर being का use करेंगे और helping जो है वो third form of the verb में मतलब कि भीधिरी का use होगा help हो जाएगा और friend present perfect में जो हम भीधिरी का use करेंगे तो friend आपको पता ही होगा has help का use होता है और third form of the verb का use होता है अजो passive में हम लोग friend इसको convert करेंगे तो friend यहां पर अच्छे ज्यान दे has been या have been आप पर depend करता है और friend यहां पर helped का भीधिरी जो है third form of the verb जो हो helped भी होता है और friend past perfect में friend had और helped इसको जो हम लोग passive में convert करेंगे तो head के साथ हम लोग को been लगाना पड़ेगा और friend यहां पर जो helped का third form भर्व होता है वो helped नहीं होता है और friend यहां पर last जो है वो future perfect में हम लोग will have और friend यहां पर हम लोग भीधिरी का use करते हैं जो कि इसमें भी same रहेगा passive voice में will have और friend यहां पर been add हो जाएगा और बागी friend आप लोग यहां पर helped को help का जो friend third form यहां पर यह जो helped है यह भीधिरी है और friend इसमें passive voice में भीधिरी होता है इसलिए यहां पर change नहीं होगा आपका जो helped है वो यहां पर भी help रहेगा मतलब कि friend अब यह समझ लिजिए third form of the verb का use होगा और friend मैं यहां पर फिर से रिपीट कर देना चाहता हूँ कि आप वीडियो के skip ना करे और अच्छे से friend यहां पर यह जो चार्ट में मैं आप जो भी explain किया हूँ friend आप चाहें तो इसका भी screen shot ले सकते हैं और friend आप बेतर होगा आप screen shot ले ले यह जरूरी समझा कि voice पर भी एक completely वीडियो बनाया जाए जो कि friend आज मैंने बनाई दिया और friend चलिए यहां पर हम लोग आप example देखते हैं और सीखते हैं simple present tense का यहां पर हम लोग sentence लेंगे he teaches English ठीक है friend he teaches English और friend चलिए इसको अब हम लोग passive में convert करेंगे और जानेंगे देखे friend यहां पर यह sentence जो है यह आप लोग देख चुके हैं और friend यहां पर जो English object है यहां पर subject हो जाएगा English is taught by him और देखे friend आपको मैंने पहली बतलाया कि यहां पर ही का हीम हो जाएगा जो कि previous जो चार्ट मैंने यहां पर दे रखा था उसमें मैंने explain already कर दिया था तो friend यहां पर आप अच्छे से देखें English is taught by him ठीक है friend और friend simple present tense का जो कि active voice था वो यह था he teaches English और friend जब हम लोग इसको passive में convert करेंगे तो चुकि friend वहां पर करेंगे और friend तरी next example हम लोग यहां पर देखते हैं राहूल helps Mohan ठीक है friend इसको हम लोग passive convert करेंगे तो friend Mohan जो active voice पर वहां पर object है यहां पर subject हो जाएगा Mohan is helped by Rahul मतलब Mohan is helped by Rahul ठीक है friend यहां पर आप लोग अच्छे से ध्यान दें और friend इसी के साथ friend यहां यहां पर फ्रेंड आप लोग स्कीन सोट लेते हुए चले ताकि मतलब आपके समझ में अच्छे से आजाए और friend जैसे कि यहां पर आप लिए हमेंसा ध्यान दे के friend देखें अब हम चलेंगे simple past tense में अब लोग अब हम लोग simple past tense का जो एक्जामपल होता है हम लोग उसको जानेंगे और friend आप वीडियो के skip ना करें और friend आप start से लेके इन तक देखें see taught me ठीक है friend यहां पर यह जो sentence है यह simple past tense का sentence है इसको हम लोग passive में convert करेंगे तो friend देखें वहां पर मी जो है वो अबजेक्ट है तो यहां पर यह subject हो जाएगा passive में convert करते समय करते टाइम जैसे कि मी का हो जाएगा आई I was taught by her ठीक है friend अच्छे से यहां पर ध्यान दें देंगे friend me जो है वो friend यहां आई में convert हो जाएगा चुकि friend me यह simple past tense का वहां पर जो object है यहां पर passive में आने के बाद यहां पर यह subject का काम करेगा और friend यहां पर was का use होगा चुकि यह simple past tense का sentence है और friend I hope friend आपको वीडियो बहुत अच्छा लगेगा और friend मैं बहुत ही easy way में कोशिच कर रहा हूँ यहां पर आपको समझाने का friend यहां पर आप लोग फिर से ध्यान दे a later was written by him friend a later जो active voice का sentence में है यहां पर आने के बाद passive में convert करते समय यह friend यहां पर यह subject में आ जाएगा इसका subject हो जाएगा चुकि वो उसका object था a later was written by him चुकि friend यहां पर आप हम लोग चलेंगे next example पर friend simple future का हम लोग यहां पर sentence लेंगे और friend उसको हम लोग friend यहां पर passive voice में कैसे convert करते हैं convert करके जानेंगे और सीखेंगे इसी वीडियो में friend यहां पर यह complete voice का वीडियो है और friend आप इदम देखते रहें अच्छे से आपके समय आ जाएगा example है I will teach you और friend देखिए friend यहां पर you का you ही रहेगा और विल रहेगा और friend विल के से अब लोगो बी का यूज़ करना पड़ेगा और टाउट होगा by me you will you will be taught by me ठीक है friend और friend यहां अच्छे से अब ध्यानते friend you कभी change नहीं होता है यू जो होता है वो यू ही रहता है मोनिका विल प्ले बैडमिंटन और friend देखिए बैडमिंटन यहां पर फिर से सब्जेक्ट हो जाएगा पैसिर में आने के बाद बैडमिंटन विल बी प्लेट बाइ मोनिका और friend यहां पर प्ले का जो थर्ट फर्म अब भर्ब होगा वह प्लेड होगा फिर आप लोग को वा में हो गया हुट हो गया friend जब भी हम लोग इसको पैसिब में कनवर्ट करेंगे तो हम लोग बी का यूज़ करेंगे for example देखते हैं I can solve this puzzle this puzzle can के साथ ही हम लोग भी यूज़ करेंगे solve by me और friend हमारा next example है you should obey traffic rules जब इसको हम लोग passive में convert करेंगे तो traffic rules should be obeyed by you और friend यहाँ पे I may help you में के साथ भी बी का यूज़ होगा you may be helped by me और आप लोग एक बात हमेशा ध्यान रखें कि हम लोग जब भी passive में convert करेंगे तो हम लोग का जो भर्भ होगा हमेशा भी थिरी रूप में होगा मतलब friend हम लोग normally ये समझे ले हम लोग को third form of the verb use हम लोग को करना है जब भी हम लोग passive में sentence को convert करेंगे मतलब active voice के sentence को जब भी हम लोग passive voice में convert करेंगे तो हम लोग को हमेशा जो है fred वहाँ पे हम लोग को भी तरीका यूज़ करना परेगा चाहे friend हम लोग का sentence present में हो या past में हो या फिर future में हो जब भी friend हम लोग यहाँ पे इसको active के sentence को और friend जब भी हम लोग passive में convert करना चाहेंगे तो friend यहाँ पे यह बहुत ही सिमिलर चीज है कि अभर लोग को भी तरीक़ यूज़ करना है च्युक्त फ्रेंट। और फ्रेंट मोडेल शेयopers में आप लोग याद रख लें कि मैं यतना मोडेल से हैं सब्सक्री आपको बीुख करूं के मिज़ित opini यहाँ कुछ थे वीडियो को पसंद आया है और आपना कीमति करना ना भूले और यहां पर मैं उन फ्रेंट के लिए कुछ कहना चाहता हूँ जिन अभी तक हमारे यूटिब चैनल एड़ांस लर्डनेomorph को सब्सक्राब नहीं किया है तो इन-विधं से में रिक्वेस्ट है जिन्हों और फ्रेंड जो मैं हरी वीडियो भलता हूँ,- Mozart वो ए फ्रेंड ऐसक को ची प्रॉब्लम हो सब्सक्राब कर लो जब भी कोई लेटिस्ट वीडियो अप्लेट करूँ तो उस वीडियो का जो लेटिस्ट वर्धन होता है वो सबसे पहले आपके फोन पर आजाए और फ्रेंड आप मेरे वीडियों से हल्प ले सकते हैं और अपनी इंग्लिश को फूलेंड कर सकते हैं और फ्रेंड जो मैं हर निए प्रब्लम को ब्रॉब्लम करें और हमसे पूछे आयोप मैं आपके अपर प्रब्लम का सब्सक्राइब करूँ का ओके आप मिलिंगे नेक्स वीडियो में आप कुछ नियु और लिटेस्ट टॉपिक के साथ तो क्लिफ चौन्वाइब